हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। और एक नया जॉब अपडेट निकल के आ रहा है रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला की तरफ से। यहाँ पर apprenticeship का वैकेंसी निकल के आ रहा है ITI वाले कैंडिडेट के लिए। तो जो लोग apprenticeship करना चाहते हैं इस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे official Website पर आप जाएँ आ जाएंगे R C F dot India railway dot G O V dot in पर। तो यहाँ पे आपको देखिए, यहाँ पे नीचे आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा, notification for act apprenticeship for year 2021-22, ठीक है। तो इस नोटिफिकेशन को मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। ब्रीफ में, संक्षेप में जो इसमें महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। देखिए, ये है नोटिफिकेशन और यहाँ पर ग्यारह एक दो हज़ार बाईस को ये नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है। अब यहाँ पर जो नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे जो फिटर का पोस्ट है वो है टोटल नंबर ऑफ फोर है। वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक का एक है, मशीनिस्ट का यहाँ पर तेरह वैकेंसी है, पेंटर जनरल का यहाँ पे पंद्रह है, कारपेंटर का यहाँ पे तीन है। कैटेगरी वाइज आप अपना वैकेंसी देख लीजिएगा। मैकेनिक मोटर व्हीकल का तीन है, इलेक्ट्रीशियन का यहाँ पे सात है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का यहाँ पे नौ है और एसी एंड रेफ्रिजरेशन मैकेनिक का यहाँ पर एक है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट बात करें तो फिफ्टी सिक्स वैकेंसी यहाँ पे निकल के आ रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा पोस्ट नहीं है, लेकिन आप अप्लाई कर दीजिएगा इसमें। और अब रेलवे से apprenticeship करने का फ़ायदा ये है कि अगर रेलवे से फिर आगे कभी ग्रुप डी की वैकेंसी आती है तो वहाँ पर जो कैंडिडेट apprenticeship किए रहते हैं उनको बीस परसेंट का रिजर्वेशन मिलता है। यानी कि apprenticeship वाले कैंडिडेट के लिए बीस परसेंट की जो सीटें हैं वो रेलवे की तरफ से रिजर्व रहती हैं, तो जिसके कारण कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है और आसानी से सिलेक्शन हो जाता है। तो रेलवे से apprenticeship करने का आपका यही फ़ायदा होता है। मोड ऑफ सिलेक्शन में आपको बता दूं, आपके टेंथ और ITI में जितने मार्क्स हैं उसका एवरेज, ठीक है, टेंथ प्लस ITI का एवरेज निकाला जाएगा और उसी आधार पर आपकी जो मेरिट है वो बनाई जाएगी, ठीक है। अगला देखते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है। तो एज लिमिट आपकी पंद्रह से चौबीस साल होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो तीन साल का रिलैक्सेशन, या एससी एसटी कैंडिडेट हैं तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अब अप्लाई कौन कौन कर सकता है, तो जो आपको पास आउट हुए तीन साल से अधिक समय नहीं होना चाहिए, यानी कि दो हज़ार उन्नीस से पास आउट जो कैंडिडेट हैं, उन्नीस, बीस और इक्कीस के जो पास आउट कैंडिडेट हैं वही इस फॉर्म को जो है अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। ये नॉर्मल चीज़ें हैं, सभी चीज़ें आपको पता होती हैं। मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में देखिए आपका टेंथ होना चाहिए और मिनिमम फिफ्टी परसेंट आपका टेंथ में होना चाहिए। अगर आपका टेंथ में पचास परसेंट से कम है तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अब देखिए पेमेंट ऑफ फीस है, तो यहाँ पर जनरल और ओबीसी वालों को सौ रुपये फीस देना पड़ेगा ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए, जबकि एस सी एस टी वालों को यहाँ पर कोई फीस नहीं देना है, ठीक है। अब आपको कैसे अप्लाई करना है, तो official Website पर ही आपको लिंक मिल जाएगा। ये जो official Website है इसी के थ्रू आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो बस इतनी चीज़ें हैं। बाकी नोटिफिकेशन मैं आपको अपने TELEGRAM GROUP में दे दूंगा। हमारे TELEGRAM GROUP का भी नाम है career update by engineer, तो वहाँ से आप इस नोटिफिकेशन को डिटेल में पढ़ लीजिएगा। मैं अब आइए आपको मैं बता देता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पर अप्लाई करना है।
देखिए, जब आप official Website पर आ जाएंगे, इस वेबसाइट का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं online application for act apprenticeship for year 2021-22, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो नया पेज खुल के आ जाएगा, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि लास्ट डेट जो आपकी है वहाँ पर 31/1/2022 यानी कि 31 जनवरी तक आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे और फीस पेमेंट की आखिरी जो डेट है वो 4 फरवरी तक रखी गई है। अब यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड मांग रहा है, तो जो लोग ऑलरेडी रजिस्टर कर चुके हैं वो यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे और जिन लोगों ने नहीं किया वो यूज़र रजिस्ट्रेशन पे इस पर आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नया पेज खुल के आएगा, जहाँ पर आप अपना नाम, लॉगिन नेम वगैरह, candidate name, city, mobile number, email ID, ये सभी चीज़ें आप भर के इसको सेव कर दीजिएगा और आगे भी जो ये डिटेल्स मांगेगा उसको फिल कर दीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर दीजिएगा, फीस पेमेंट कर दीजिएगा और आप रजिस्टर हो जाएंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। साथ ही चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि ऐसे ही ITI से जुड़ी जॉब अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।